अगली कॉलर है सुलेखा जी महराश्ट्र से स्वागत है आपका है अलो हां जी मेरे सर के नसों में दर्द रहता है जटकती है इसी हाल भी है अंदर अंदर हो आड़ देशी ठीके एक काम करने मेरे कहने से ऐसे सीधा बैठे है रोजाना मेरी तरह और यह कान इससे मिलाने कुछ करें यह यह तीन मिनिट रोजाना आपको करना है तीन मिनिट एक साथ कोई नहीं कर सकता एक एक मिनिट करके तीन मिनिट करने पूरे दिन में ठीक है और ऐसे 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 पूरी तरह यहां तक लियाएं अपनी गर्दन गुमा के यह तीन मिनिट बस यह काफी है ठीक दस ग्यारवेद दिन में आपका दर्द कहां गया तनाव कहां गया आप खुछ बहुत खुछ हो जाएंगी के ढूंड के देखें किधर गया यह तकलीफ और महनत काम जरा कम करें और भगवान से मदद मांगें आपको फाइदा मुम्किन है आइए बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका विमलेश जी जी कहां से बात कर रही है मैं भोपाल को बात कर रही हूं ठीक है लेकिन मैं तीन बार दवाई मंगवा चुकी हूं आप कौन सी दवाई लिखी होगी मैं बताती हूं ठीक है आपको मंगवानी है यह दवाईयां हाँ दो के लिए यह एक वह मैं आपको दवाईयों से कोई कोई करनी होती है आपको और प्लेस करना होता है तो आप हेल्प लाइन नंबर पर तुरंद कर सकते हैं दर्श को रोग संबंधी अगर कोई प्रश्ण करना चाहते हैं क्योंकि अपना बहुत कींती वक्त निकाल के हकीम साहब आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं तो रोग संबंधी प्रश्ण कीजिए और कोई भी अगर आप लोगों को रोव माटीरियल बिलकुँ और भोले भाले लोग होते हैं किसीने कह धिया यही है तो बोल ले जाते हैं भरोख्यों की जगा से लें बगवान से डरने वाले लोग अगर मिल जाए तो असली चीज मिल सकती है रोखिये नकली की कोई वो नहीं है, कालों से हम बच नहीं सकते अगर हम अंदर से ट्रोंग ना हो हम भरोसा असानी से कर लेते हैं हमारे भारत के लोग भोले बाले हैं और जो मैं दवा बताता हूँ अगर वही मिलेगी तो फाइदा हुगा और जिन लोगों ने बाहर से लिए उनको फाइदा नहीं हुआ तो पहले उसकी शेप शकल समझ ले और अब हमने भी एक कोशिश की है कि कोई भी हमसे दवा मगाता है तो हम उसमें उसकी पिक्चर डाल देते हैं कौन सी चीज कैसी दिखती है कैसी लगती है कैसा स्वाध है ताकि लोग दोखा दड़ी से बच सके बिलकुर चलिए से के साथ क कुछ और कॉलर्ड क्यालाज जूई हैं हमारे साथ चंडीगर से स्वाधत है आपका नमस्कार मैं नमस्कार मैं हकीन शाब से बात कर सकता हूं जी जी आदावर साभ चैहीन बताएं किया सवाल है आदावर हकिन साब मैं आप से दो-तीन बार पहले भी बात कर चुका हूं हम म मेरे ना जी बोलते रही है मैं सुन रहा हूं है हकिम साब मैंना काप अब टीवी के आवाद मत सुनिये नहीं तो बात नहीं हो पाएगी अब अपना सवाल पूरा करिये मिटा मेरे को बीच साल से जो था स्पाइन कॉर्ड इंजिरी थी मैंने उसके बाद मैं अपना एलोपेथिक की दवाईयां लेके ठीग हो कुछ मैंने आप से बात करके आपने मुझे गौंच सिया और जैतुन का सिर्का बनाया था एक नुक्ता भी बनाया था दर्द के लिए जैतुन का सिर्का और पेट में मेरे कब्जी बहुत जादे रहती है उसके लिए टी कियर कैप्सूल मंगाये थे एक नुक्ता जिनाब ने मेरे को बताया था सौप मेथी आउला और एक जैतुन का नमक वो मंगा के वो भी मंगाया तो मुझे काफी फ़र आई इस से मेरे सरीम जो जड़करन थी इसमे काफी मर्लब 15% फर्ट है जो काफी साल हो से थी कितने दिन से ले रहे हैं घी- city कितने दिन से ले रहे हैं मुझे गरीब कोस्वा मेहना हो गया एक मेहना दर सिन हो गया थेकि ठीकि अगिए और देखिए ये दवा मैं इसलिए कहता हूँ कि असलिए मिल जाए तो काम हो जाता है और एक मेहने में अगर पचास परसेंट फाइदा है तो बहुत बड़ी कामियाबी है और जब बेल पत्थर आये पत्थर बेल जिसे कहते हैं तो खाया करें रोजाना आदी पत्थर बेल ये भी बहुत अच्छी है पेट के लिए और ये बेल पत्थर का मुरबा भी आता है जब क्योंकि आफ सीजन है आज कर तो बेल पत्थर का मुरबा एक पीश सुबा एक पीश चाम खा लिया करें ये तंद्रुस्ती की दवाएं हैं जो रो मैटेरिल के रूप में खुद्वत ने पैदा की हैं और मैं कोशिश करता हूँ कि रो मैटेरिल बता दूँ आपको फाइदा हुआ भगवान का खास शुकर अदा करिए और किसी गरीब के काम आ जाईए भगवान बहुत खुश हो पताई कि अजी मेरे दोस्तेवाल लेगे बूलिए इकतांजी मेरे बैटे इंवर 15 साल है और दे जिक्षेना कि गंज गोल खुर करें बाल उट ने हैं बाल ओड रहे हैं अजी गोल घुल खुर करें चीक्त है बस डुजड़ संवर मेरी वहन इनकी उमर है ग्रों के मोफानो कमजोर होरा हैं ठीक और कोई सवाल आपका जा है असे दि Android को गॉन ओर इंगा सफेद आता है कि याद रखें सफेद लेनां और लाल नहीं लेना लाल नकली ह cavalry होता है गौन्द मौरिंगा सफेद, यह गौन्द ऐसा है कि अगर ज़रा सा जबान पर लगाओ तो मिच्छ सिक लगाता है, ऐसा लगता है जिसे कोई ऐसी ड्रग दिया जबान पर, बुरा नहीं लगता है, जबान से थोड़ा सा रियक्ट करता है, और असली लें, बस सो दो सो ग्राम खरीद लें, और एक नारियल पानी में अधा ग्राम गौन्द मौरिंगा सफेद मिलाकर रोज पिलाया करें, और नजला वगरा हो तो उसका इलाज करें, बच्चे को फाइदा बमकिन है, जी, आपकी वहन को थाइराइड है, पतला करने वाला, यह उसका नसका भी आप लीजे, तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम मेथी, और सो ग्राम आवला सुखा हुआ, और सो ग्राम गौन्द मौरिंगा सफेद, इन सब को पौडर बनाएं, और एक एक चमश सुबा शाम अपनी बेहन को दें, वह गोली भी लें, जो उनकी गोली चल रही है, और धीरे धीरे उनकी गोली कम होती जाएगी, और वो ठीक होती जाएगी, शाद आट-नो महीने लगे, उनको मुकमल ठीक होने में, तो देखे, आप लता जी, ये दोनों नुसकी अपना लीजिएगा, बहुत आपको आराम मिलेगा, अगर अधिक जानकारी प्राप्त देना चाहती हैं, या फिर आप लिख नहीं पाई हैं, तो आप तुरंट हल्पलाइन नबर पर बात कर सकते हैं, दर्श को देखे, जब आप लोग हमारे साथ जुड़ें, तो टीवी का वाल्यूम कम कीजिए, और कॉपी पैन लेके बैठे, जिससे कि आप हर एक बात लिख पाएं, नो डाउन कर कर पाएंगे, बाकी लाइब कारक्रम है, लाइब आप लोग हकीम साहब से बात करना चाहते हैं, तो पोन उठाए, इन नमबर्स पे कॉल कीजिए, जो आपके सामने, आपकी टीवी स्क्रीन पे आईए, बात करते हैं, अंगले कॉलर से, आगरा से हमारे साथ है, स्वागत है आपका, मैं नहीं से बाट से आगरा से बोल रहा हूं, जी, आपका सवाल क्या है, मेरा सवाल यह है, कि मुझे सुगर है, सुगर की तो अंग्रेजी दवा चल लगी है, इसके सासी साथ प्रेट में गैस बनती है, ऊपर की हो, ठीक है, यह लगता है, कहीं उल्टी नहीं हो ज जाता बबन नहीं होती है, यह है मेरे साथ प्रेट रहती है, पेड़ साप नहीं रहता है, अच्छे देखिए, एक निसका बहुत कीमती है, अगर आप लिख लें, लिखेंगे नहीं तो कीमती नहीं है, गल्ती भी हो सकती है, पूरी तरह लिख लें, यह आपके शुगर को भी कंट्रॉल करता है, और शुगर की वो दवा भी लेते रहें, जो आप लेते हैं, और निसका कुछ यह हो है कि आवला, आवला सुका मिलता है 200 ग्राम, आवला, 200 ग्राम धनिया, और 200 ग्राम सौफ, और 200 ग्राम मेति दाना, यह सब 800 ग्राम हो गए, और एक आता है, नमक-जैटून कहते हैं इसे बिल्कुल नमक जैसा दिखता है लागि नमकीर नहीं होता इसे रसाइन जैटून भी कहते हैं यह डेड़ सो ग्राम लें इसके साथ पाउडर बनाएं दवाओं के साथ एक चमश सुबह नाश्टे से पहले एक कि चमस्थ शाम को खाने से पहले गरम पानी से लिया करें और दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें आपका सेहत्मन होना उम्किन है अगले कॉलर है जालाओन से रूबी स्वागत है आपका हाँ मेडम नमस्कार मेडम हकीम साथ से बाद करना है ठीक है जी रूबी जी आदा बताईए नमस्कार साम नमस्कार जाहिए मेरे सास में प्रोगलम है और खाती है कम से कम भी साल पुरानी खाती है और कफी भी निकलता है और गैसी भी बनती है ठीक है अच्छा देखिए एक तो आप गरम पानी पिया करें ठीक है दिन में कम असकम पांच बार और एक दवा में मैं आपको वता रहा हूँ वो आप खुद बना ले उसे इस्तमाल करें दिए आपको लेनी है अलसी सो ग्राम अलसी सो ग्राम और सपिस्तान सो ग्राम उन्नाब सो ग्राम और पिचन में जो पीपले होती है हमारे गरम मसालों में एक चीज है जिसे पीपले कहते हैं आपको तो पता होगा एक सवाइंस की लंबी बड़ी खुबस्वरसी होती है यह तीस ग्राम लें और इसको मिलाकर पॉडर बनाकर एक चमश सुबा एक चमश शाम सुबे खाली प स्वागत है आपका अजी नमस्कार नमस्कार अजी मेरे इसा है कि सारवाइकल प्री है हाँ और पेट में गैस बनता है ठीक है और शीज में चक्कार आता है यह परिशानी कब से है आपको यह परिशानी मेरे को आज कम से कम 10-15 साल से है आपकी उमर क्या है उमर 55 साल है ठीक है चो देखिए 10-15 साल की परिशानी है मुझे आप से 10-15 दिन चाहिए अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हैं तो 10-15 दिन मुझे दीजे और ऐसे सीधा वेट है रोजाना ऐसे सीधा बैठ जा मेरी तरह और यह कान यह अपने मौडे से लगाएं देखिए यह मौडा नहीं उठना चाहिए यह कान जाना चाहिए इसके पास है न ऐसे रोजाना आपको पांच मिनिट यह एक्सरसाइज करनी है एक साथ कोई नहीं कर सकता इसलिए एक एक मिनिट करके पांच मरतबा करें और यह वाली खूब जोर से इसे मौड़े यहां तक आ जाती ही ठोड़ी यह पांच मिनिट करनी है पूरी चौबीस घंटे में पांच-पांच मिनिट यह दोनों एक्सरसाइज करनी है ठीक पंदरा दिन में आपका सर्वाइकल आपका चकर कहां गया आप खुद धूनते रह जाएंगे और एक तो य सौफ धनिया सुका हुआ आमला और मेथी का दाना दो दो सु ग्राम लें सौफ धनिया सुका हुआ आमला और मेथी का दाना दो दो सु ग्राम लें और नमक जैतून कहते हैं जैतून का रसायन एक नमक जैसी चीज है जो नमकीन नहीं होती यह देर सो ग्राम इन सब के साथ बनाके एक चम्मस सुबा एक चम्मस शाम खाने से पहले खाने के बाद आप कभी भी ले सकते पानी के साथ इसमें थोड़ा से टाइम लगेगा आप यह सब लेके इस्तिमाल करें आपको फाइदा मुम्किन है